कॉंग्रीस ने एक्जिट पॉल को लेकर होने वाली टीवी डेवेट्स में शामिल नहीं होने का निर्नलिया है पार्टी प्रवक्ता पवन खेडान ने कहा कि कॉंग्रीस टी आरपी के खेल का हिस्सा नहीं बनना चाहती खेडा ने आगे कहा कि मतदान की पईड़नाम मशीनों में बंद हो चुके हैं चार जून को पईड़नाम सब के सामने होंगी इसके बाद कॉंग्रेस पार्टी टीवी डिवेट्स में शामिल होगी कॉंग्रेस की इस फैसली पर तंज कस्ते हुए ग्रह मंत्री अमिश्वा ने कहा कि exit पोल में कॉंग्रेस की बड़ी हर होगी इसलिए वे मीडिया का सामना नहीं कर सकते हैं श्वाहने कहा कि कॉंग्रेस काफी समय से denial mode में हैं और इस बार हार को बयाया न कर पानी की स्तिती में वे इसका बहिशकार कर रहे हैं वहीं भाजपा अद्यक्ष जेपी नडड़ा ने कहा कि नतीजों से पहले ही विपक्ष ने हार मान ली है उन्होंने कहा कि कॉंगुरिस का पास्खर्ण किसी से छिपा नहीं है और इसलिए साथवे चरण में कोई भी उनके लिए अपना वोट परवाद ना करे लोगसवा चुनाब 2024 के साथवे और अंतिन चरण में शनिवार एक जून को साथ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की 57 सीटों पर वोटिंग होनी है 542 लोगसवा सीटों के लिए छटे चरण तक 485 सीटों पर मत्दान हो चुका है एक जून को आखरी 57 सीटों पर वोटिंग होगी गुजराद में सूरत से भाजपा की उमीदवार मुकेस दलाल निर्विरोध चुनाब जीत चुके हैं इसलिए वोटिंग 552 सीटों पर ही हो रही है एक जून को शाम 6 बजे वोटिंग खत्म होने के बाद अलग-अलग टीवी चैनलों पर एक्जिक पोल दिखाये जाएंगे लोग सवाचुनाब की नतीजों और विश्लेशन के लिए जुड़े रहे दाखबरदार न्यूज के साथ धन्यवाद